नमस्ते मैं हूँ सुरेशक मारेक लव्य और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज एंड टिप्स जब पाईजामे में नाडे का स्थान प्लास्टिक ने ले लिया हो और जंगल में तैमन चड़ा कर बटेर ढूंडे जा रहे हो ऐसे में पडोस में बिजली चमके तो फटी में पाईजामे तो घुटनों पर आने ही हैं बटेर तो वैसे भी इनके हाथ नहीं लगने वाला सैन्न परमुक नर्वाने ने केवल हस्ते मुस्कुराते पियोके को लेकर एक बयान दिया पर कल से आज तक इनके पाईजामे उपर नहीं हो पा रहे हैं बड़ी बात यह है कि उन्होंने अभी तक एक्शन लिया ही नहीं पर इनका एक्शन साबुन का जाग बना हुआ है यह सब तब है जब ना बटेर इनके पल्ले है और ना दालभात घर में दाने होते तो मदर्सों में अम्मा अपने पोतों को तलास्ती नहीं फिरती वैसे इस मामले में भारत का सुभाव भी हटी हो चला है जब जब लगता है कि इमरान लोंडा हवा में उड़ेगा इधर से पियो की गिवापसी की बात करके उसकी फार्ण का काम कर दिया जाता है साइद इमरान की यही बड़ी मुसिबत है कि वैं मोदी सरकार के वक्त में पाक का वजीर आजम क्यों बन गया इसलिए बार बार मोदी पर अपनी खीज उतारते हैं 22 साल की लगान और 221 यूटरन के बाद वैं पाकिस्तान में तबदिली करने आये थी पर मोदी ने उनका राजनितिक कैरियर ही भेट चड़ा दिया है उपर से रावत के बाद मनोज मुकुद नर्वाने जैसे अकरामक फोजी को सेना दक्स बना कर उनकी फारने का कार्यकरम चला रखा है वैसे कहने वाले तो यही कहते हैं कि बारस सरकार इमरान खान के घबराना नहीं के पीछे पड़ी है ताकि इमरान एक दिन घबरात का शिकार होकर खुद कहदे की कस्मीर दे दिया अब पीओ के भी ले लो पर रोज रोज फाड़ो मत अब पाईजामे को उपर चड़ा कर घूम लेने दो यानि इसके बाद इमरान ट्रक की 101 बत्यों के पीछे दोड़ने वाला पाकिस्तान का एक मातर लोंडा बन जाएगा पर इमरान की दिक्कत यह है कि उनके मंत्री मंडल में सूर्माओं की भरमार है वे सब इमरान से उपर होकर बकैती तो कर देते हैं पर बाद में पाईजामा इमरान का पकड़ लिया जाता है जैसे कि पाँच अगस्त के बाद परमानुराग अला पे गई बाद में अंतराष्ठ जगत का डंडा इमरान को ही चड़ाया गया दरसल कल विदेश मंतरी एस जैसन करके पियोके के वापस लेने सम्मंदी ब्यान पर सेनप परमुक नर्वाने ने कहा था कि संसद का प्रस्ताव है कि जम्मू कस्मीर का पूरा छेत्र हमारा है जिसमें पियोके भी सामिल है अगर संसद चाती है कि वो इलाका भी हमारा हो और हमें वे आदेश मिलता है तो इसके मुताबिक कारवाई की जाएगी गोर तलबै की नर्शिंग राव सरकार के दोरान फरवरी 1994 में संसद में संकल प्रस्ताव पारित कर पियोके को जम्मू कस्मीर का छेत्र बताते हुए भारत का इस्सा करार दिया था इससे पहले रक्सामंत्री राजराच सिंग ने जम्मू कस्मीर से और उसे 370 रटाए जाने के बाद कम से कम दो बार साथ कहा है कि अब पाकिस्तान से कोई बातचीत केवल पियोके के मसले पर होगी इसके बाद से ही इमरान का खोप बढ़ा हुआ है इमरान जब जब इस घबराट से बाराता दिखाई देता है भारत की तरफ से उसे पियोकी गिडोज दे दी जाती है इधर DGISPR की तरफ से गिदरभव की आई की LOC पर उनकी सेना तैयार है वैसे इनकी सेना बाला कोट और उरिप परकरन के बाद भी तैयार थी पर आदी रात को पाकिस्तान को सोने का संदेश दे कर ये खुद भी खर्राटे लेने लगे थी जिसके बाद पाकिस्तानी जनता इनकी मदरसा जुबान का मतलब समझने लगी है अब सवाल यह है कि भारत इस तरह इमरान की कब तक फारता रहेगा जनता तो यही आस लगाए बैठी है कि रोज रोज भारने से अच्छा एक बारी फार कर कानी खतम करो कम से कम इमरान को तबदीली लाने का अवसर मिले दरसल भारत सरकार पीयोके को लेकर 2017 तक भी कोई इस पश्ट नीती नहीं बना पाई थी इसी पीयोके को वापस लेने के लिए 1965, 1971 और 1999 में तीन युद हो गए हाला कि 1999 को कारगिल युद के रूप में जाना जाता है मगर पाकिस्तान कस्मीर को पीयोके का हिस्सा बनाने की फिराक में था पर वहाँ भी उसे मुह की खानी पड़ी मोधी सरकार से पूरवर्ती सरकारे पाकिस्तान के परती उदारता दिखाती रही इसी प्रिपाटी को अटल ब्यारी वाजपई सरकार ने भी आगे बढ़ाया पीयोके को लेकर संकलप पारित तो हुआ पर कोई स्प्रशनीती कभी नहीं बनी लेकिन वर्तमान मोधी सरकार धारा 370 को रिमूव करने के बाद मिले अंतराष्ट समर्थन से गदगद है इसलिए बहुत बड़े पैमाने पर इसे वापस लाने की दिशा में काम हो रहा है मोधी सरकार की मंचा यह है कि किसी घोसित संगर्थ की बचाय पीयोके को हासिल किया जाए इसके लिए फिर से अंतराष्ट जगत में यह परचारित किया जा रहा है कि पीयोके भारत का हिस्सा है जिस पर पाकिस्तान ने अवैद कबजा करके रखा है इसमें आदे से जादा भूमिका पाकिस्तानी भारत की चाल में फसकर निभा रहा है वैद दुनिया में डिनोरा पीट रहा है कि भारत पीयोके पर कारवाई करने की फिराग में है यानि इस वक्त पीयोके को अंतराष्टे मुद्दा बना कर उसे वापस पाने की एक ओपन पोलीशी पर कदम बढ़ा है जा रहे है इस मसले पर कानूनन भारत का पक्स मजबूत है पाकिस्तान जानता है कि उसने पीयोके पर अवैद कबजा किया हुआ है इसलिए बचाओ की भूमिका में जादा है जबकि भारत की तरफ से उसकी घेरबंदी बढ़ती जा रही है संबबत बीच बीच में भारत की तरफ से पीयोके पर आने वाले उक्सावे वाले ब्यान इसी रननीती का एक हिस्सा है जानकार मानते हैं कि मोधी सरकार अपने इसी कार्यकाल से पहले ही पीयोके का भारत में विले कर लेगी इसके लिए भारत की नजर पाकिस्तान की घरेलू राजनीती पर टिकी हुई है यानि पाकिस्तान यदि ऐस्तिरता की तरब बढ़ता है तो उस वक्त भारत वैमो का गवाना नहीं चाहेगा फजलूर रह्मान दुआरा अक्टूबर में किया गया आजादी मार्च ऐसा ही अवसर बन सकता था आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वन्द मात्रम